आदाब दोस्तों, मैं हूं Shahzad Alam Barni, आप देख रहे हैं The Barni Show. आज हम अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए हैं वो बुलंदशहर हिंसा से जुड़ा हुआ है। दरअसल बुलंदशहर में 3 दिसंबर को एक हिंसा हुई जिसमें एक इंस्पेक्टर को शहीद होना पड़ा। एक इंस्पेक्टर को शहीद कर दिया गया कुछ हिंदूवादी संगठनों के उपद्रवियों द्वारा। उनके सर में गोली मारी गई, पहले उनको पीटा गया, उसके बाद उनके सर में गोली मारी गई। सुबोध कुमार उनका नाम था, ऊपर वाला उनकी आत्मा को शांति दे। इंस्पेक्टर सुबोध कुमार शहीद हो चुके हैं। हिंदूवादी संगठनों इस मामले में 75 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ। तीन लोगों को जो बजरंग दल से जुड़े हुए हैं और बीजेपी की युवा मोर्चा से जुड़े हुए हैं, उनको साजिश का रचयिता बताया गया है इस मामले में। लेकिन सवाल ये उठता है कि सुबोध कुमार जो थे उनके लिए पूरा हिंदुस्तान गम मना रहा है और ऐसे में ही एक ट्वीट आया है, बहुत ही जो ख़ास बन गया है ट्वीट, वो है आम आदमी पार्टी के नेता डॉक्टर कुमार विश्वास का। कुमार विश्वास एक कवि भी हैं और कवि होने के नाते उन्होंने चंद पंक्तियां जो हैं वो सुबोध कुमार के लिए लिखी हैं और उन अंधभक्तों के लिए लिखी हैं जो इस पूरी घटना के ज़िम्मेदार हैं, जिन्होंने पूरे थाने को आग लगा दी, सुबोध कुमार को शहीद कर दिया। उन अंधभक्तों को समझाने के लिए कुछ पंक्तियां लिखी हैं डॉक्टर कुमार विश्वास ने अपने Twitter पर। हम वो पंक्तियां आपको पढ़ करके सुना देते हैं उन्होंने क्या लिखा है। डॉक्टर कुमार विश्वास ने अपने Twitter हैंडल से जो पंक्तियां लिखी हैं, at the rate doctor Kumar Vishwas से ट्वीट करके लिखी हैं, वो पंक्तियां हम आपको पढ़ करके सुना देते हैं जो उन्होंने लिखा है। कुमार विश्वास ने लिखा है कि लुटे सियासत की मंडी में और झूठी रुसवाई में, लुटे सियासत की मंडी में और झूठी रुसवाई में, जाने कितना वक्त लगेगा रिश्तों की तुरपाई में। आ, ये शेर दो पंक्तियाँ उन्होंने लिखी हैं कि जो सियासत की मंडी में लुट गए हैं और झूठी रुसवाई में लुट गए हैं रिश्ते, उनकी तुरपाई करने में न जाने कितना वक्त लग जाएगा। साथ ही उन्होंने दो लाइनें और लिखी हैं इसी Twitter में, इसी ट्वीट में अपने में, जिसमें उन्होंने लिखा है कि सत्ता के लिए ये नेता कुछ भी कर सकते हैं, अंधभक्तों जाग जाओ, देश के सौहार्द को आग मत लगाओ, नहीं तो कुछ नहीं बचेगा इन नरभक्षियों की दुकानों के अलावा। और उसके बाद उन्होंने कुछ इमोटिकॉन बनाए और कुछ सिंबल्स बनाए हैं। तो ये उनका ट्वीट है जिसमें इन्होंने बाकायदा अंधभक्तों को ये हिदायत दी है कि तुम जाग जाओ और उन नेताओं को नरभक्षी बताया है जो ये राजनीति कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जो प्रदेश में सरकार चल रही है और जो देश में सरकार चल रही है वही इस तरह की राजनीति कर रहे हैं। तो उनको बाकायदा कुमार विश्वास ने नरभक्षी बता दिया है। नरभक्षी होते हैं जिसे हम उर्दू ज़बान में आदमखोर कहते हैं, मतलब कि जो लोग जो इंसानों को खाने वाले लोग होते हैं उन्हें कहा जाता है नरभक्षी। तो बेशक ये ऐसा ही चल रहा है, चाहे वो अखलाक हों, जो अखलाक दादरी में लिंचिंग हुई थी उसी के जांच अधिकारी थे सुबोध कुमार, आज उनकी भी डेथ हो गई। दोनों अलग अलग मज़हब से हैं, तो जो हिंसा है वो किसी का मज़हब नहीं देखती है, वो सिर्फ जान ले लेती है। ये हम सबको समझना चाहिए और सौहार्द के साथ रहना चाहिए। और ये पंक्तियाँ अंधभक्तों तक ज़रूर पहुँचाएँ। आप सभी लोग से हमारी दरख्वास्त है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।